हेलो फेंड्स आप सभी का स्वागत है में चैनल पर इदेखे फेंड्स आज फिर से लेके आई मैं आपके लिए प्यारा सा आइडिया अगर आपके पास भी इस तरह से कोई सिंगल पीस कपड़ा पड़ा है तो उसी का यूज करके हम आज एक बहुत ही सुन्दर सा बैग रेडि करने वाला है सिर्फ एक कट लगाएंगे फ्रेंड्स हम और हमारा बैग रेडि हो जाएगा देखे इस तरह से जो मैंने में फैब्र बिल्कुल न्यू और इजी ट्रिक लेके आई हूँ फ्रेंड्स मैं आपके लिए आपको बहुत पसंद आने वाली है और बहुत ही असानी से हम इस बैग को रेडि कर लिंग और बहुत ही कम समय में फ्रेंड्स देखे इसकी सबसे पहले जो पीस मैंने रेडि किया इसकी इससियर में आपको बता देत雙 हूँ स कीमेजर्मेंटके यहां से frickin 2 अब हमेसे शीप देने है जहां से above और इस साइड्स को फॉल कर लेते है फिर हमें 1 और करना है इंदू कि इस तरह से रकते हुए इसको एक फॉल्ड और कर देते हैं टूफोल्ड हो गगी है हमारी अब ह हम यहां से निशान लगाएंगे उपर की साइट से हम निशान लगाएंगे 4 इंच पि ए इस तरह बीं भीं और निशानों नड़ किसी गोलाई दे देंगे इस शेप में हमने निशान लगाया उसी शेप में हम इसकी cutting कर लेते हैं इस तरह से हमने इसकी cutting कर लिए उपर की तरव से हमेशे shape भी दिती इन pieces को हमें फैक्ट नहीं है इनका भी हम use करेंगे सबसे पहले देखी इस तरह से मैं इसको open करके दिखाती हूँ सिंगल पीस से हमारी इस तरह से इसकी शेप आगी है अब हम इनके सैंटर पाइंट पे निशान लगाने है इस तरह से इन निशानों को आपस में मिलाते हुए देखे इस साइट से एक निशान लगा लिया है मैंने अंदर की तरह रखते हैं इसके उपर सिलाई कर लेंगे आप चाहो तो अलग से भी पोकेट रएडी कर से फ्रेंट्ट की मेजरमेंट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अब मैंने उपर की साइड से ट्व इंच पर निशान लगाएं यहां से हम इसको कट कर देंगे इस तरह से क पटी लिए उसके उपर इसको इस तरह से रखना है और इसके उपर यहां से हमें सिलाई कर देनी है दोनों साइड से हम जिप को इस तरह से रेडी कर लेते हैं पहले इस तरह से जिप हमारी रेडी होगी दोनों साइड से मैंने इसके रेफैसे फिनिश कर लिए अब हमें क्या करना है सीधी साइट दोनों की अंदर की तरफ रखते हुए हमें इसके उपर सिलाई लगाने है और सीधा करते हुए हमें इसके उपर टॉप स्टिच लगाने है सेम इसी तरह हमें उपर की साइट भी करना है यह देखिए इस तरह से हमारी पॉकेट रेडी होग लेखेंगे ऊपर और नीची कि साइड से भी ठीक हम फोकेट इस तरह सेंट्र पांट को आपस में मिलाते वह सितरह से हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड कर ते वए हम इसके चारों को जो सेंटर पाइंट से दोनों साइड थिंच का निशान लगाया है उसके उपर स्ट्रैप को रखना है और उसके उपर सिलाई कर दीना है यह देखी इस तरह है इस तरह से हमने कपड को स्ट्रैप के साथ अटैच कर लिया है अब हमें क्या करना है इसको एक साइड रखते है एट इंच है अब हम इसे बीच में से फोल्ड करते वे इस पे मिड़ का निशान लगा लेते हैं इस साइड वी और दूसरी साइड वी फ्रेंट्स इस तरह से दोनों निशानों को हम आपस में मिला लेते हैं और बीच में से हम इस पे कट लगा देते हैं इस पट्री को मैंने स सब्सक्राइब करने के बाद इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते वे हम इसके ओपर टॉप स्टिच लगाएंगे कि अब हमें क्या करना है जो दूसरा कपड़ा इसको इसके ओपर रखेंगे और लंबाई में फिर से सेम उसी तरह से सिलाई लगाएंगे और इसको बाहर के तरफ फोल्ड करते वे इसके ओपर टॉप स्टिच लगाएंगे यह दिखे फ्रेंट्स हमारा उपर वारा जीप परपोशन बनके रेडी हो गया है अब हमें जो इसके अंदर जीप के अंदर रनर डालना है जीप के अंदर रनर हमारा डल चुक है अब जो एक्स्ट्रा पार्ट मैंने उसे कट कर दिया अब जो हमारा में कपड़ा था उसके ओपर इस तरह से रखते वे यहां से यहां तक हम सिलाई लगा देंगे मैं इसके अब तरह सिलाई कर लो तरह से और जो consistent सिलाई कर लेंगे अब हम इसके चारो तरह सिलाई लगा लैंगो दージभी मैं उस्तरह से रखते वे में ऊप चाह ओ तो पहले बीच का निशान कर लिए सेम इसे तरह मैं दूसरी साइड भी सको फिन अप कर लेती है इस पर अब मैं 모든 तरफ सिलाइस लगालीता है इस सिलाइ लगाने के बाद हमें क्या करना है इससे मेने सिलाइए लगा लिया अब सिंपल कपड़ की पट़ी से मैं इसकी रफ इसको फिनिश कर देते हूँ इस तरह से fold करते हूँ एह दोनों साइड से, इस तरह से कपड़े को fold किया, और इस तरह से half part नीचे की तरफ, half part उपर की तरफ रखते हूँ, मैं इसके उपड सिला ही लगा लेत तुम, ठीके है फ्रेंट्स, ये देखे फ्रेंट्स कपड़े के पट्टी से सके रफ है जिसको मैंने अच्छे से फिनिश कर लिए और देखे कितने अच्छे साइज का हमारा ये बैग ready होगया है देखे हम इसको सिधा कर लेते हैं यह देखी इस तरह से हमारा बैग रैडी हो गया और यह आए इसकी फाइनल लुक यह देखे ऊपर की साइड में जिप लगा यह जिप यह हमारी देखे काफी अच्छी है अलंबी है देखे इस तरह से अर इसकी काफी सुदर और बड़े सिल ट्रेवल बैग रेडे होगा है इसल Going कर ऐसीर बषण है और कोती इसल एक सिलमें अश्षारो जना, काफी बड़े बाएं इसलियुग है और काफी एक 60 इंच का थन ख्यां काफी अच्छे size का हमारा ये ready हुव है यहां से इसके लंबाई है 12 इंच इन की medium size का हमारा ये bag ready हुचक आ हम कई कई पिकणिड के गहरें पर जा रहे हैं तो खानें वे गएरा का समान इसमें रख के ले जा सकते हैं easily में जब खरीदें जाते हैं तो इस तरह के बैग बड़े कोस्टली आते हैं तो यह हमारा बैग रेडियो के फिर्ट्स अगर आपको मेरे यह आइडिया यह बैग अच्छा लगाओ तो फटा फट वीडियो को लाइक कर दीचे और कमेंट करके बताए कि आपको यह बैग कैसा लगा फ्रेंड्स थैंक्यू फ्रेंड्स मिलते हैं नई वीडियो में एक नई आइडिया के साथ बाई प्लीज लाइक शेर अन सब्सक्राइब मैं चैनल बाई